नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड बोर्ड मैट्रिक में खराब परिणाम के लिए 12 जिलों को नोटिस। झारखंड बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2024 में खराब परिणाम देने वाले 12 जिलों को नोटिस जारी किया गया है। शिक्षा विभाग ने देवघर, साहिबगंज, पश्चिमी सिंहभूम, पाकुड़, जामताड़ा, बोकारो, लोहरदगा, दुमका, सरायकेला, रांची, रामगढ़ और चतरा जिलों को नोटिस भेजा है। इन्हें स्कूल वार लिस्ट भेजी गई है, जहां मैट्रिक परीक्षा 2024 में सबसे खराब परिणाम रहे हैं। जिलों के अधिकारियों को इन स्कूलों का दौरा कर जांच करने का निर्देश दिया गया। अधिकारी यह देखेंगे कि किन कारणों से संबंधित स्कूल का परिणाम गिरा है। साथ ही पूर्व के वर्षों में इन स्कूलों में मैट्रिक का रिजल्ट कैसा था। मैट्रिक की तर्ज पर जिलावार इंटरमीडिएट के रिजल्ट पर भी शिक्षा विभाग ने झारखंड एकेडमिक काउंसिल से आंकड़ा मांगा है। बता दें, झारखंड स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के प्रभारी सचिव उमा शंकर सिंह जिलावार पत्र भेजा है। जिलों को उनके जिले का रैंक, उत्तीर्णता और अनुत्तीर्णता का प्रतिशत का आंकड़ा दिया गया है। मुख्यमंत्री ने चुनावी सभा में बीजेपी के खिलाफ खोला मोर्चा। झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने रविवार को पश्चिमी सिंहभूम में जनसभा को संबोधित किया। मझगांवा व मंझारी में चुनावी जनसभा कर उन्होंने बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोला है। जनसभा में सिंहभूम संसदीय सीट से चुनाव लड़ रही इंडी गठबंधन की साझा प्रत्याशी जोबा मांझी को विजयी बनाने का आह्वान किया है। बता दें, झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने भाजपा पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा है कि 10 वर्षों तक प्रधानमंत्री सिर्फ जुमलेबाजी कर रहे हैं। केंद्र सरकार ने 10 वर्षों से झारखंड की जनता को धोखा दिया है। झारखंड के आदिवासी मूलवासी राज्य के मालिक हैं। यहाँ की मानकी मुंडा व्यवस्था काफ़ी मजबूत है, पर देश के प्रधानमंत्री इसे खत्म करने पर तुले हैं। यह कोल विद्रोह की धरती है। झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि राज्य में जल, जंगल, जमीन आदिवासियों की है, लेकिन केंद्र सरकार वन अधिकार कानून को खत्म करना चाह रही है। चतरा में 50 लाख का ब्राउन शुगर जब्त, दो सहायक पुलिस गिरफ्तार। सिमरिया पुलिस ने चतरा बगरा रोड स्थित बजराही मोड़ के पास 50 लाख के ब्राउन शुगर के साथ तीन व्यक्तियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार लोगों में सदर थाना क्षेत्र के मुक्तमा गांव निवासी नेसार अंसारी, राजपुर थाना क्षेत्र के चिंदिरी गांव के पंकज कुमार दांगी व कान्हा चट्टी गांव निवासी मोहम्मद रेहान शामिल हैं। बता दें, पंकज व रेहान सहायक पुलिस हैं। उक्त लोगों के पास से पाँच सौ अड़सठ ग्राम ब्राउन शुगर के अलावा हुंडई आई बीस वाहन और तीन मोबाइल व पुलिस वर्दी भी जब्त किया गया है। यह जानकारी एसडीपीओ अजय कुमार केसरी ने रविवार को प्रेस विज्ञप्ति जारी कर कही है। उन्होंने बताया कि पुलिस अधीक्षक विकास कुमार पांडे को गुप्त सूचना मिली कि बजराही मोड़ के पास चार पहिया वाहन ब्राउन शुगर की एक खेप लेकर आने वाली है।
रांची में बीएसएनएल कैंपस में लगी भीषण आग। रांची में बीएसएनएल कैंपस में भीषण आग लग गई है। इस आगलगी का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें नजर आ रहा है कि काले धुएं का बवंडर आसमान तक पहुंच रहा है। बताया जा रहा है कि इस आग को काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की 10 टीमें मौके पर पहुंची है। यह आग कैसे लगी, अभी इसके बारे में कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है। इस आग पर काबू पाने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। बता दें, कुछ मीडिया रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि यह आग बीएसएनएल कैंपस में रखे स्पेयर पार्ट में लगी थी, जिसके बाद इस आग ने भयानक रूप ले लिया है। कैंपस में आग लगने की जानकारी फायर ब्रिगेड की टीम को दे दी गई थी। Jharkhand में कद पद देखकर झामुमो ले रहा बागियों के विरुद्ध एक्शन। Jharkhand में सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा के दो विधायक और एक पूर्व विधायक पार्टी लाइन से अलग हटकर चुनाव लड़ने के लिए बागी रुख अख्तियार किए हुए हैं। इनमें से दो ने नामांकन भी कर लिया है और एक कतार में है। झामुमो ऐसे नेताओं को समझाने बुझाने तथा नहीं मानने पर कार्रवाई करने की बात तो कह रहा है, लेकिन कार्रवाई कद और पद देखकर की जा रही है। अब तक पार्टी के एक्शन से यह प्रमाणित भी हो रहा है। झामुमो के पूर्व विधायक बसंत लौंगा ने खूंटी सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए नामांकन किया है। वे मैदान में डटे हैं। उन्हें समझाने की सारी कोशिशें नाकाम हो गई तो झामुमो के शीर्ष नेतृत्व ने उनके विरुद्ध कार्रवाई करते हुए उन्हें पार्टी से छह साल के निष्कासित कर दिया है। Jharkhand में सात मई को चुनाव आयोग चलाएगा सोशल मीडिया कैंपेन। देश में लोकसभा चुनाव चल रहे हैं, इसके लिए चुनाव आयोग मत प्रतिशत बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास कर रहा है। इसी क्रम में निर्वाचन आयोग ने स्वीप कार्यक्रम के तहत Jharkhand में सात मई 2024 को शाम छः से आठ के बीच हैशटैग विशेष अभियान का संचालन निर्धारित है। इस अभियान के तहत चुनाव से जुड़ी सभी सोशल मीडिया हैंडल पर हैशटैग के साथ लोकसभा चुनाव संबंधी कंटेंट पोस्ट कर इसे ट्रेंड में लाने का काम करने को कहा गया है। बता दें, Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि वह रविवार को सोशल मीडिया हैशटैग अभियान को लेकर सभी जिले के उप निर्वाचन पदाधिकारी, स्वीप के नोडल पदाधिकारी, सोशल मीडिया के नोडल पदाधिकारी, जिला सूचना एवं विज्ञान पदाधिकारी, जिला संपर्क पदाधिकारी, सोशल मीडिया पब्लिसिटी ऑफिसर, सहायक जनसंपर्क पदाधिकारी, सोशल मीडिया का कार्य देख रहे सभी पदाधिकारी, कर्मी एवं निर्वाचन कार्य में संलग्न सभी कंप्यूटर ऑपरेटर के साथ वीडियो आमजनों से भी अपील की इस विशेष अभियान का हिस्सा बनकर अपने सोशल मीडिया हैंडल पर उपरोक्त हैशटैग लगाते हुए चुनाव से संबंधित सामग्री को जरूर पोस्ट करें। रांची एयरपोर्ट की पार्किंग व्यवस्था पहले से बदतर। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट में बेहतर पार्किंग को लेकर एयरपोर्ट प्रबंधन ने एक मई से व्यवस्था में बदलाव किया है, लेकिन यह व्यवस्था पहले से भी बदतर हो गई है। एयरपोर्ट में एंट्री पॉइंट के पास एक पर्ची दी जाती है, जिस पर समय, गाड़ी नंबर आदि लिखा होता है, लेकिन कई वाहन चालकों ने शिकायत की है कि पर्ची पर प्रवेश का समय ही अंकित नहीं रहता।
वहीं एयरपोर्ट प्रबंधन द्वारा 10 मिनट तक फ्री पार्किंग की व्यवस्था की गई है, लेकिन पार्किंग संचालक द्वारा 10 मिनट के अंदर निकासी करने पर भी मोटरसाइकिल चालक से दस रुपये व कार चालक से तीस रुपये की मांग की जाती है। वहीं वाहन चालकों द्वारा फ्री पार्किंग की बात कहे जाने पर धमकी व गाली दी जाती है। वहीं प्रीमियम कार पार्किंग शुल्क मनमाने तरीके से पचहत्तर रुपये लिए जा रहे हैं। पीएम मोदी का मिशन Jharkhand 12 और 16 मई को करेंगे चुनावी सभा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मिशन Jharkhand को साधने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। हाल में 3 और 4 मई को वो Jharkhand दौरे पर आए थे। इस दौरान उन्होंने चाईबासा, लोहरदगा और पलामू में चुनावी सभा को संबोधित किया था, जबकि रांची में रोड शो भी किए थे। अब फिर से Jharkhand दौरे पर आने वाले हैं। 12 मई को सिमरिया और 16 मई को बिरनी में जनसभा को संबोधित करेंगे। बता दें, Jharkhand की धरती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फिर आएंगे। इस दौरान वो चतरा और कोडरमा लोकसभा क्षेत्र में जनसभा को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 12 मई को Jharkhand आएंगे। वे चतरा लोकसभा के सिमरिया प्रखंड स्थित मुरुए मैदान में अपराह्न तीन बजे आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। गरीब आदिवासियों के बच्चों को शिक्षा से दूर रखना चाहती है भाजपा, चंपई सोरेन। सूबे के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने केंद्र सरकार पर फिर हमला बोला है और कहा है, भाजपा आदिवासियों, मूलवासियों और गरीबों के बच्चों को शिक्षा से दूर रखना चाहती है। यही कारण है कि जब केंद्र और राज्य में भाजपा की डबल इंजन सरकार थी तो Jharkhand के पाँच हजार प्राथमिक विद्यालयों को बंद कर दिया गया। सीएम रविवार को मझगांवा विधानसभा क्षेत्र के कुमारडोंगी और मंझारी प्रखंड में झामुमो प्रत्याशी जोबा मांझी के समर्थन में चुनावी सभाएं कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि देश का यह चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। झूठ बोलकर 2014 में आई भाजपा 10 साल तक सत्ता में रही, पर Jharkhand की जनता के साथ धोखा किया है। Jharkhand के कई जिलों में कल ओलावृष्टि का अलर्ट। नम हवा के आने से Jharkhand के लोगों को तेज गर्मी और लू से राहत मिलने के आसार हैं। सोमवार को रांची समेत राज्य के विभिन्न जिलों में बादल छाए रहेंगे। वज्रपात के साथ हल्की बारिश की संभावना है। 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी भी चल सकती है। वहीं मंगलवार को रामगढ़, बोकारो, धनबाद, जामताड़ा, दुमका, देवघर में तेज हवा और गरज के साथ ओलावृष्टि होने का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग रांची ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 7 मई से 10 मई तक राज्य के विभिन्न जिलों में बादल छाए रहेंगे। हल्के और मध्य दर्जे की बारिश होगी। इस कारण अधिकतम तापमान में 4 से 8 डिग्री तक की गिरावट आएगी। Jharkhand ने साढ़े चार साल में बहुत कुछ खोया, सुदेश महतो। आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने कहा है कि चुनाव और वोट की राजनीति करना ही जेएमएम कांग्रेस का उद्देश्य रह गया है। जेएमएम कांग्रेस की सरकार के साढ़े चार साल होने को हैं। इस दौरान राज्य ने बहुत कुछ खोया है और नुकसान सहा है। अब वादा खिलाफी सरकार की विदाई का वक्त आ गया है। पार्टी अध्यक्ष रविवार को हरमू स्थित केंद्रीय कार्यालय में आयोजित मिलन समारोह को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान Matrix crop care private limited के प्रबंध निदेशक नवीन कुमार, निदेशक सत्येंद्र कुमार नारायण, समीर कुमार बागची, रामकृष्ण सिंह, राजीव कुमार सिंह, संतोष कुमार सोनू, और कई युवाओं ने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है। नीट रांची में छह फर्जी परीक्षार्थी पकड़े गए। देश भर में मेडिकल कॉलेज में दाखिला के लिए रविवार को आयोजित नीट यूजी की परीक्षा के दौरान रांची में फर्जी परीक्षार्थी पकड़े जाने का मामला सामने आया है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के सिटी कोऑर्डिनेटर सह डीपीएस रांची के प्राचार्य डॉक्टर राम सिंह ने बताया कि पाँच स्कूलों से छह फर्जी परीक्षार्थी पकड़े गए हैं। पुलिस छानबीन कर रही है। डीपीएस रांची से दो, Sarla Birla school, DAV Bariatu, DAV Dhurwa और कैम्ब्रियन स्कूल से एक एक फर्जी परीक्षार्थी दबोचे गए। इनमें से दो लोग बिहार के रहने वाले हैं। जेवीएम श्यामली से भी एक छात्र के पकड़े जाने की सूचना मिली है। पर प्राचार्य समरजीत जाना ने कहा है कि दस्तावेजों की जांच में छात्र को सही पाया गया तो वह परीक्षा में शामिल हुआ है। धन्यवाद।